नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel self depend में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी गाड़ी का ई चालान कैसे चेक कर सकते हो, वो भी सिर्फ गाड़ी नंबर डालकर। दोस्तों इसके लिए आपको ना ही इंजन नंबर की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको चेसिस नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। सिर्फ गाड़ी नंबर डालकर आप किसी भी गाड़ी का ई चालान चेक कर सकते हो। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अपनी बाइक को लेकर कहीं पर जाते हैं और अपना हेलमेट भी अपने घर पर भूल जाते हैं या फिर लेकर के नहीं जाते हैं, और ऐसे में कहीं पर चेकिंग के दौरान आपकी गाड़ी का फोटो के माध्यम से चालान कर दिया जाता है या फिर किसी चौराहे पर आपकी गाड़ी का फोटो खींच लिया जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है और आपकी गाड़ी का चालान कर दिया जाता है। तो किस प्रकार से आप अपने फ़ोन से सिर्फ गाड़ी नंबर डालकर किसी भी गाड़ी का ई चालान कैसे चेक कर सकते हो, इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड्स, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद में दोस्तों आपको सर्च बार में सर्च करना है R T O. R T O लिख के आपको इसको सर्च कर लेना है। आर टी ओ सर्च करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सेकंड नंबर पर ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा R T O vehicle information. Simply आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है, या फिर आपके मोबाइल में ये इंस्टॉल है, अगर ये अपडेट के लिए बोल रहा है तो इसको अपडेट कर लेना है। इंस्टॉल या अपडेट कर लेने के बाद दोस्तों इसको सिंपली आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। आप जिस भी लैंग्वेज में इस एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर इंग्लिश, गुजराती, हिंदी, मराठी या फिर आप जो भी भाषा यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर टिक मार्क पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक आपको अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना है। जिस भी जिस भी स्टेट में, जिस भी सिटी में आप रहते हैं, जिस भी सिटी से आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपना आगरा उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने एक ऐड खुलकर आ जाएगा, उसको आपको क्लोज कर देना है। ऐड को क्लोज कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारी यहाँ पर ऑप्शंस दिखाई देंगे दोस्तों। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं डेली फ्यूल प्राइस, यहाँ पर आपको आपकी सिटी के हिसाब से डेली फ्यूल की प्राइस भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों फ्यूल की प्राइस डेली अपडेट होती रहती है। जैसे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी सिटी का नाम यहाँ पर लिखकर आ रहा है आगरा उत्तर प्रदेश। यहाँ पर पेट्रोल, सीएनजी, डीजल, आगरा में जो भी फ्यूल प्राइस चल रही है तो यहाँ पर डेली अपडेट दिखाता रहता है। आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से भी घर बैठे फ्यूल की प्राइस चेक कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं RTO Vehicle information, इसमें दोस्तों आप आरसी डिटेल्स, किसी की भी आरसी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। इस पर मैंने एक वीडियो बना रखा है तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं कि आप बिना इंजन नंबर और बिना चेसिस नंबर के किस प्रकार से किसी भी गाड़ी की डिटेल्स कैसे निकाल सकते हैं। तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रीसेल वैल्यू। अगर आप कोई गाड़ी परचेज करना चाहते हैं या फिर कोई सेल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उस गाड़ी की रीसेल वैल्यू भी चेक कर सकते हैं कि आपकी जो गाड़ी है वो कितने रुपए में आप सेल कर सकते हैं, उसकी क्या वैल्यू है यहाँ पर आप पता कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों अगर आप किसी भी गाड़ी का ई चालान चेक करना चाहते हैं बिना इंजन नंबर या बिना चेसिस नंबर के, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं चालान, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं एंटर your vehicle details. यहाँ पर दोस्तों आप अपना गाड़ी नंबर या फिर ड्राइविंग लाइसेंस नंबर से भी आप चालान चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी का नंबर डाल देता हूँ। गाड़ी का नंबर डाल देने के बाद दोस्तों आपको सिंपली सर्च पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं which information do you want to check. आप Vehicle information चेक करना चाहते हैं या फिर चालान चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर अपना ई चालान चेक करना चाहता हूँ, तो फिर आपको चालान पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों थोड़ा सा आपको वेट करना है जिसमें कि आपको सर्च किया जाएगा। अगर दोस्तों आपके आपकी गाड़ी पर कोई भी चालान नहीं हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस खोलकर आपके सामने आएगा जिसमें आप देख सकते हैं congratulations no challan details found against the search RC number. आपकी गाड़ी का नंबर दिखा देगा फ्रॉम द आरटीओ, मतलब इस गाड़ी पर कोई भी चालान अभी नहीं हुआ है। तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मैं यहाँ पर आपको किसी और गाड़ी का नंबर सर्च कर कर दिखा देता हूँ दोस्तों, जिसमें कि चालान हो चुके हैं। ऐसी गाड़ी का किसी का चालान चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दूसरी गाड़ी का नंबर डाल देता हूँ। अब दोस्तों आपको गाड़ी का नंबर डाल देने के बाद आपको सिंपली सर्च बटन पर फिर से क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। फिर से यहाँ पर आप देख सकते हैं which information do you want to check. आप चालान चेक करना चाहते हैं या फिर Vehicle information चेक करना चाहते हैं। अगर आप Vehicle की पूरी इन्फॉर्मेशन चेक करना चाहते हैं तो Vehicle इन्फो पर क्लिक करके Vehicle की इन्फॉर्मेशन भी निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपना चालान चेक करना चाहता हूँ, तो इसलिए आपको चालान पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इनकी गाड़ी नंबर पर काफ़ी सारे चालान शो हो रहे हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आपकी गाड़ी के भी चालान शो हो जाएंगे। जैसा कि मैंने आपको पिछले प्रोसेस में बताया था कि अगर आपकी गाड़ी नंबर पर कोई भी चालान नहीं है तो वहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेसन्स लिखकर आ जाएगा, और अगर आपकी गाड़ी नंबर पर चालान है तो यहाँ पर इस तरीके से कुछ चालान दिखाई दे जाएंगे। अगर आपने चालान पेड कर दिया है तो यहाँ पर दोस्तों पेड लिखकर आ जाएगा, चालान स्टेटस में पेड लिखकर आ जाएगा। और अगर आपने पेमेंट नहीं किया है तो यहाँ पर दोस्तों पेंडिंग लिखकर आ जाएगा। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं चालान नंबर लिखा हुआ है, चालान डेट लिखा हुआ है और कितने रुपए का आपका चालान हुआ है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। पाँच सौ रुपये का चालान ये हुआ है। इसी प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच पाँच सौ रुपये के इनके चालान हुए हैं, सभी पाँच पाँच सौ रुपये के चालान हुए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि इस चालान को आपको किस प्रकार से सर्च करना है, कि कहाँ पर आपका फ़ोटो खींचा गया है और कैसा फ़ोटो खींचा गया है। सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आपको चालान नंबर को लिख लेना है या फिर इसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट ले लेने के बाद दोस्तों आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है या फिर आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों आपको गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद में आपको सर्च बार में सर्च करना है e challan. E challan लिखकर आपको सर्च कर लेना है। E challan सर्च कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ministry of road transport and highways e challan. तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खोलकर आ जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं challan details. After getting challan details you can further go for online payment. अगर आप अपने चालान का ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो यहीं से आप अपना चालान का ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। और दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि अगर आप डायरेक्ट यहाँ से Vehicle नंबर से सर्च करते हैं तो यहाँ पर आपको चेसिस नंबर और इंजन नंबर की ज़रूरत पड़ने वाली है। पर दोस्तों मैंने आपको वीडियो को स्टार्टिंग में जैसे कि बताया था कि आपको बिना इंजन नंबर और बिना चेसिस नंबर के ही e challan चेक करने का कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। तो मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस तो बता दिया है। अब आपको ये चेक करना बता रहा हूँ कि आपका चालान किस फोटो के माध्यम से किया गया है, वो चीज़ आप कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो चालान नंबर दिया हुआ था, जिसका आपने स्क्रीनशॉट लिया हुआ था, जो कि आपने लिख के रखा हुआ था, वो चालान नंबर यहाँ पर आपको फिल कर देना है। तो जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना चालान नंबर डाल दिया है, उसके बाद में यहाँ पर आपको कैप्चा फिल कर देना है। कैप्चा फिल कर देने के बाद आपको सिंपली गेट डिटेल्स पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉल्यूटर नेम, यहाँ पर नेम आ जाएगा, गाड़ी का नंबर आ जाएगा, चालान नंबर आ जाएगा और ट्रांजैक्शन आईडी भी यहाँ पर दिखा देगा, स्टेट दिखा देगा, चालान की डेट एंड टाइम दिखा देगा, अमाउंट दिखा देगा और स्टेटस भी इसका दिखा देगा, पेंडिंग जो कि दिखा रहा है। इसके बाद में आपको यहाँ पर चालान प्रिंट पर क्लिक कर देना है। चालान प्रिंट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने e challan खुलकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो Vehicle है वो ऑटो है। ऑटो में यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो फोटो खींचा गया है कुछ इस तरीके के माध्यम से फोटो खींचा गया है और आपका फोटो भी कुछ इस तरीके से दिखाई दे जाएगा। अगर आपका कोई भी Vehicle है तो वो वहाँ पर Vehicle दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर आपका किस एक्ट के माध्यम से यहाँ पर आपका चालान किया गया है वो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। Violation of traffic rules by the driver, यहाँ पर आप सारी चीज़ें देख सकते हैं और कहाँ पर आपका चालान हुआ है स्थान भी दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर डेट भी दिखाई दे जाएगी दोस्तों। और यहाँ पर आपका समन शुल्क भी दिखाई दे जाएगा जो कि आपको पेड करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आप अगर ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बैक आ जाना है।
बैक आने के बाद आपको पे नाउ पर क्लिक कर देना है। पे नाउ पर क्लिक करके आप अपना e challan पेमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि e challan की ऑनलाइन पेमेंट करने की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, जिससे मैं आपके लिए e challan की ऑनलाइन पेमेंट की वीडियो आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप अपना e challan चेक कर सकते हैं बिना इंजन नंबर और बिना चेसिस नंबर के। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूं। और दोस्तों अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हैं या फिर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।